नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel bse Uttam Study में। दोस्तों, बिहार बोर्ड ने 12th exam 2022 का फॉर्म भरने का डेट जारी कर दिया है। यानी जो भी स्टूडेंट्स बिहार बोर्ड से 2022 में इंटर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो फाइनली बिहार बोर्ड ने ट्वेल्थ का फॉर्म भरने का डेट जो कि जारी कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बतलाऊंगा बिहार बोर्ड ट्वेल्थ 2022 का एग्जामिनेशन फॉर्म को किस तरह से भरना है। ट्वेल्थ आर्ट्स साइंस कॉमर्स तीनों का दिखाऊंगा, साथ ही साथ यहाँ पे 10th का भी दिखाऊंगा। तो आप लोग भी 2022 में ट्वेल्थ का एग्जाम देना चाहते हैं, फॉर्म भरने में आप लोगों को परेशानी ना हो, ठीक है, इसलिए इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देख लीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो नहीं देखिएगा, फॉर्म भरने जाइएगा तो उसमें आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। इसी प्रकार से फॉर्म को आप लोगों को भरना है, वरना आप लोग एक भी गलती करते हो तो आपको काफ़ी, जो कि बाद में आपको काफ़ी ज़्यादा पछतावा आएगी, ठीक है। इसलिए आप लोग अच्छे से फॉर्म को भरिए और एक बार दो बार आप लोग ढंग से देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें आप लोग गलती भरते हो तो आपका डमी में गलती आएगा, ठीक है, तो इसलिए आपको काफ़ी ज़्यादा आगे परेशानी होगी। इसलिए आप लोग थोड़ा टाइम निकाल करके इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे कहा जा रहा है online examination application form for intermediate annual examination 2022 के लिए है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है, परीक्षा आवेदन केवल अंग्रेजी के बड़े अक्षरों यानी ब्लॉक लेटर में भरे और प्रत्येक शब्द के बीच एक बॉक्स खाली रखे। यानी आपका नाम मनीष है तो मनीष लिखने के बाद मान लिया जाए मनीष यहाँ तक हुआ, ठीक है, तो आपको एक बॉक्स को खाली रहने देना है, उसके बाद कुमार लिखना है। अब यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को देखिए, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी है। परीक्षा आवेदन पत्र के सभी विवरण केवल सूचीकरण प्रमाण पत्र यानी रजिस्ट्रेशन स्लिप के अनुसार ही भरे। यानी ये जो आप लोग फॉर्म भरिएगा ट्वेल्थ का, यानी 12th exam का आप लोग फॉर्म भरिएगा, क्या करना है, इस फॉर्म को आप लोग रजिस्ट्रेशन स्लिप यानी रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार ही भरे, ठीक है। यानी जो भी उसमें जानकारी है, डेट ऑफ बर्थ है, नाम है, ठीक है, जो उसमें सब्जेक्ट है वही यहाँ पे आपको भरना है। ऐसा नहीं कि उसमें कुछ है और इसमें आपको कुछ भरना है, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार ही भरे। अब आप लोग पूछिएगा कि रजिस्ट्रेशन कार्ड कहाँ से मिलेगा, तो रजिस्ट्रेशन कार्ड आपका स्कूल कॉलेज से मिलेगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं और आगे की ओर बढ़ते हैं। ये ट्वेल्थ साइंस वाला का है। देखिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है, थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग। देखिए कहा जा रहा है कॉलेज ऑफ द, यहाँ पे कोड ऑफ द कॉलेज, यानी आपको कॉलेज का कोड यहाँ पे देना है। यहाँ पे देखिए थोड़ा ध्यान दीजिए, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपको जो कि भर देना है। उसके बाद देखिए name of the college in English, यहाँ पे अपना कॉलेज का नाम इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्टूडेंट नेम इन इंग्लिश, यहाँ पे आपका नाम लिखना है। यहाँ पे फादर नेम इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक फ़ोटो चिपका देना है। नीचे यहाँ पे आपका एक सिग्नेचर होना चाहिए, आप लोग देख सकते हैं फुल सिग्नेचर ऑफ स्टूडेंट, और इसी में आपका एक सिग्नेचर होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए जेंडर जो भी मेल फीमेल, ठीक है, यहाँ पे आप लोग टिक कर लीजिएगा। यहाँ पे मैरिड है तो ये यस कीजिएगा, वरना नो रहने दीजिएगा। ओके, चलिए यहाँ पे आप देखिए कैटेगरी कहा जा रहा है, कास्ट कैटेगरी जो भी है, जनरल, ईबीसी, बीसी जो भी आप लोग टिक कर लीजिएगा। डिफरेंटली एबल्ड दिव्यांग है तो यस कीजिएगा, वरना नो। स्पेसिफिक यस है तो इसमें आपको इसे रहने देना है, ठीक है। अब यहाँ पे विजुअली इम्पैक्ट, आप लोग नेत्रहीन हो तो इसमें आप लोग टिक कर सकते हो, वरना नो कर सकते हैं। अब देखिए मोबाइल नंबर कंपलसरी, तो यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल नंबर दे दीजिएगा। आधार नंबर नोट कंपलसरी, आप लोग चाहे तो दे सकते हैं, वरना रहने दीजिएगा। यहाँ पे ईमेल आईडी कंपलसरी, तो यहाँ पे आप लोग अपना एक ईमेल आईडी दे दीजिएगा। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, देखिए कहा जा रहा है स्टूडेंट कैटेगरी, यानी आप लोग रेगुलर से हैं या फेल हो चुके हैं या कंपार्टमेंटल से एग्जाम दे रहे हैं या प्राइवेट से, जो भी आप लोग टिक कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है matric class tenth passing board name, ठीक है, जो भी बोर्ड से आप लोग पास हुए यहाँ पे आपको लिख देना है। Detail of matric class tenth board roll code, यहाँ पे रोल नंबर और पासिंग ईयर, कब किस वर्ष आप लोग पास किए थे। अब यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है पूर्ववर्ती समन्वित कंपार्टमेंटल क्वालिफाइंग कोटि के परीक्षार्थी द्वारा इंटरमीडिएट परीक्षा का विवरण भरा जाएगा, यानी जो भी कंपार्टमेंटल से पास हुए हैं उनका यहाँ पे रोल कोड, रोल नंबर, ठीक है, भरा जाएगा और कौन सा वर्ष में आप लोग पास किए थे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सब्जेक्ट डिटेल्स में आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा। देखिए कहा जा रहा है कंपलसरी सब्जेक्ट ग्रुप, ठीक है, यानी टोटल 200 मार्क्स का। अब यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है कंपलसरी सब्जेक्ट ग्रुप 1, ठीक है, तो देखिए इसमें आप लोग इंग्लिश लेते हो, ठीक है, तो इसमें भी आपको एक सब्जेक्ट लेना होगा। यानी कई सारे स्टूडेंट्स जो कि हिंदी इंग्लिश ही लेंगे ज़्यादातर के, ठीक है, लेकिन कई सारे स्टूडेंट जो कि हिंदी के जगह पे काफ़ी सारे सब्जेक्ट होते हैं वो लेंगे, ठीक है, तो इसमें आपको एक टिक कर लेना होगा। ऐसे यहाँ पे हिंदी इंग्लिश जो कि कंपलसरी है तो सौ सौ नंबर आप लोग यहाँ से हो जाएगा, तो यहाँ से 200 नंबर आपका हो जाएगा, 100 नंबर हिंदी 100 नंबर इंग्लिश। अब यहाँ पे देखिए इलेक्टिव सब्जेक्ट ग्रुप 300 नंबर का इलेक्टिव सब्जेक्ट, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आप लोग फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेना चाहते हैं, यानी जो भी स्टूडेंट्स मैथ से लेना चाहते हैं तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में आपको टिक कर देना है। और यदि जो आप लोग बायोलॉजी से लेना चाहते हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो ले लीजिएगा इसमें, ठीक है। अब आप लोग एक्स्ट्रा में मैथ लेना चाहते हो तो देखिए एडिशनल सब्जेक्ट ग्रुप, तो एक्स्ट्रा में आप लोग यहाँ से मैथ पे टिक कर सकते हैं। यदि जो आप लोग मैथ से ही ले लिए हो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो आप लोग एक्स्ट्रा में और भी सब्जेक्ट लेना चाहते हैं जैसे computer science, multimedia, web tech, काफ़ी सारे सब्जेक्ट है, आप लोग चाहें तो ले सकते हो। ओके, अब यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है एड्रेस कंपलसरी इन इंग्लिश, ये आपको यहाँ पे अपना जो कि एड्रेस फिलअप कर देना, उसके बाद पिन कोड वगैरह यहाँ पे फिलअप कर देना है। यहाँ पे पिन कोड लिखने के बाद यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है मेरे द्वारा परीक्षा आवेदन में भरा गया सभी विवरण सही है, स्टूडेंट का यहाँ पे सिग्नेचर होगा हिंदी में, और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट सिग्नेचर इन इंग्लिश में होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो कि सिग्नेचर ऑफ पेरेंट या गार्जियन का सिग्नेचर होगा, उसके बाद आपको ये जमा कर देना है। चलिए अब जो कि आर्ट्स का देख लेते हैं, कॉमर्स का देख लेते हैं, टेंथ का देख लेते हैं।
देखिए कॉमर्स का भी फॉर्म जो कि सेम है, ठीक है, कॉमर्स का भी फॉर्म सेम है, तो इसी प्रकार से आप लोगों को भरना है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे हिंदी, ठीक है, और इंग्लिश सौ सौ नंबर का आप लोग ले लीजिएगा। यहाँ आप लोग इंग्लिश में टिक करते हैं तो यहाँ हिंदी में कर लीजिएगा, और यहाँ हिंदी में करते हो तो यहाँ इंग्लिश में टिक कर लीजिएगा। और यदि जो आप लोग इंग्लिश में यहाँ टिक कर लिए हैं लेकिन आप लोग उर्दू वगैरह लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग टिक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो भी है आप लोग बिजनेस स्टडी, ठीक है, जो भी इकोनॉमिक्स, आप लोग यहाँ पे अपने अनुसार भर लीजिएगा जो भी सब्जेक्ट लेना है, उसी प्रकार से भरना है। चलिए आर्ट्स का देख लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि आर्ट्स का भी फॉर्म जो कि सेम है, ठीक है, तो इसी प्रकार से आप लोगों को आर्ट्स का भी भरना है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। मैट्रिक वाले स्टूडेंट्स थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए कहा जा रहा है स्कूल कोड, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे भर देना है। उसके बाद यहाँ पे स्कूल का नाम इंग्लिश में भर देना है, स्टूडेंट नेम है, फादर नेम है, ठीक है। इसी प्रकार से सब कुछ है, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है। जेंडर मेल फीमेल जो भी है, कास्ट कैटेगरी जनरल एबीसी यहाँ पे डिफरेंटली अवेल्ड है तो यस कर दीजिएगा, वरना नो रह दीजिएगा। विजुअली इम्पैक्ट है, यस है तो कर दीजिएगा, ठीक है, नेत्रहीन है तो इसमें करिएगा, वरना नो रहने दीजिएगा, ओके। चलिए अब यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है mobile number compulsory, mobile number दे दीजिएगा, आधार कार्ड, ठीक है। इसी प्रकार से ईमेल आईडी है, स्टूडेंट जो भी है, ठीक है, रेगुलर से तो रेगुलर या प्राइवेट से तो प्राइवेट। उसके बाद यहाँ पे सारा कुछ 12th वाला ही है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आप लोगों को सब्जेक्ट में क्या लेना है, Hindi, Sanskrit, math, science, social science, ठीक है, इसमें टिक कर देना है। ऑप्शनल में आपको जो लेना है यहाँ पे आप लोग लिख दीजिएगा। एड्रेस यहाँ पे आपको लिख देना है, कंपलसरी है। और यहाँ पे अपना स्टूडेंट का सिग्नेचर जो कि हिंदी में और यहाँ इंग्लिश में और यहाँ पे पेरेंट का सिग्नेचर। सभी स्टूडेंट्स थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए कहा जा रहा है डिफरेंटली एबल्ड में, यानी आप लोग दिव्यांग हैं तो यस कीजिएगा, वरना नो रहने दीजिएगा। यहाँ पे स्पेसिफाई में आपको नो रहने देना है, यानी नो कर देना है। और यहाँ पे देखिए विजुअली इम्पैक्ट में आपको, इम्पैक्ट में आपको क्या करना है, यानी आप लोग नेत्रहीन हो, अंधा हो तो यस कीजिएगा, वरना नो यहाँ पे रहने दीजिएगा। थोड़ा आप लोग यही यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ओके। इस तरह से आपको भरना है। दोस्तों जो भी चैनल पे नए हैं, वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है तो उसे दबाकर बगल वाले घंटी को ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।